नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो वुमेन्स टी ट्वेंटी लीग का टेंथ मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में, जो कि खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में। इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। क्या एलिस पेरी को आज के मुकाबले में कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी दी जा सकती है और वो तीन कौन से ऑलराउंडर हैं? जी हाँ दोस्तों, वो तीन कौन से ऑलराउंडर हैं जो आपके लिए ग्रैंड लीग विन करा कर देंगे, सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और जो भाई भी अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो वो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि आफ्टर टॉस अपडेट आपके लिए यहीं पर मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आफ्टर टॉस अपडेट आपके लिए यहाँ पर मिलेगी। फिर क्या होगा, फ्री गिव अवे जो हम आपके लिए हर एक मुकाबले में प्रोवाइड कराते हैं वो भी यहीं पर मिलेगा। और best combination small league plus grand league का वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाला है। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर वेन्यू के बारे में। वेन्यू के बारे में बात करें तो आप देखोगे Sharjah Sharjah cricket international stadium Sharjah में मुकाबला खेला जाएगा। टोटल यहाँ पर खेले गए चौदह मुकाबले। और दोस्तों यदि आप यहाँ पर गौर करोगे ना, इस सीजन चार मुकाबले यहाँ पर खेले जा चुके हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए जीते हैं आठ और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए भी जीते हैं छह मुकाबले। और यदि बात की जाए यहाँ पर एवरेज के बारे में तो 121 थर्टी के आसपास आपके लिए एवरेज को निकल कर आएगा। साथ में एक चीज नोटिस करिएगा, पेस बॉलर सात परसेंट चालीस परसेंट तो स्पिनर को साठ परसेंट यहाँ पर विकेट मिलती है। मतलब आपके लिए स्पिनर वन साइडेड डोमिनेट करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, स्पिनर वन साइडेड डोमिनेट करने वाले हैं। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चल लीजिएगा। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में। स्कोरिंग पैटर्न आप देखोगे 150 और 150 से नीचे 12 बार स्कोर देखने को मिला है। 150 टू 169 दो बार, 170 189 एक भी बार नहीं, और 190 एबव भी एक भी बार नहीं है। अब दोस्तों जहां तक उम्मीद है मुझे 150 टू 169 स्कोर आपके लिए देखने को मिल सकता है, क्योंकि न्यूजीलैंड भी स्ट्रॉन्ग टीम है और साथ में ऑस्ट्रेलिया भी स्ट्रॉन्ग टीम है, दोनों ही स्ट्रॉन्ग टीम है। हालांकि वुमेन्स के हिसाब से यहाँ की बाउंड्री थोड़ी सी बड़ी है। जी हाँ दोस्तों, वुमेन्स के हिसाब से बिल्कुल आ, सामने की बाउंड्री यदि आप देखोगे ना तो लगभग उनहत्तर और से सत्तर मीटर तक सामने की बाउंड्री है, इतनी नहीं होती वुमेन्स में आमतौर पर, इसलिए आपके लिए थोड़ा कम स्कोर देखने को मिल रहा है। लेकिन दोनों ही बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, तो आपके लिए संभवतः आपको वन फिफ्टी के अप्रोक्सीमेट स्कोर देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आ, सबसे पहले वेन्यू के बारे में। वेन्यू के बारे में चर्चा करें, और अब दोस्तों वेन्यू के बारे में चर्चा कर ली थी, अब हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर रिसेंट खेले गए मुकाबले। आप देखोगे इंग्लैंड 118 बनाए थे, बांग्लादेश मात्र 97 बना पाई थी, 10 विकेट स्पिनर, पेस बॉलर को मात्र तीन विकेट। फिर आप देखोगे श्रीलंका 93 तो 94 बनाकर ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया था, छह विकेट पेस बॉलर तो स्पिनर को मात्र मिले थे चार विकेट। फिर अगला मुकाबला आप देखोगे पाकिस्तान 116 तो श्रीलंका पिचासी बना पाई थी, नौ विकेट पेस बॉलर और स्पिनर को मात्र पांच विकेट। और बांग्लादेश 119 तो स्कॉटलैंड 103 बना लिए थे, यहां पर भी आठ विकेट पेस बॉलर और स्पिनर को मिली थी चार विकेट। तो इस सीजन ये चारों के चारों मुकाबले खेले गए हैं। इनमें यदि आप काउंट करोगे दस छह सोलह, सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस आठ, तैतीस wicket pace bowler sorry spinner ने स्पिनर ने तैतीस विकेट और पेस बॉलर का आप देखोगे तीन सात सात पांच बारह और बारह चार सोलह, लगभग डबल विकेट निकाले हैं पेस बॉलर पेस बॉलर की तुलना में स्पिनर ने डबल विकेट निकाले हैं। तो स्पिनर पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करके चलना है बजाय दोस्तों पेस बॉलर की। तो इन चीजों को आप थोड़ा यहां से समझ लीजिएगा। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों यहां पर आपके लिए आ, जो लेटेस्ट फैंटेसी एप्लीकेशन है ऑनेस्ट इलेवन, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक आपको इसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए राज वन टू थ्री कोड डालना है। जैसे ही कोड डालोगे आपको हमारी तरफ से बहुत सारे बेनिफिट दिए जाएंगे, जैसे कि आपके लिए टीडीएस फ्री कर देंगे दोस्तों और जीएसटी भी आपसे चार्ज नहीं करेंगे। फिर उसके बाद फ्री के भी आपके लिए, उसके बाद ऑप्शन ट्रेडिंग है, लोएस्ट एंट्री फी है, डिपॉजिट ऑफर है और दोस्तों आप देखोगे तो एक्स्ट्रा रियल कैश भी हम आपके लिए प्रोवाइड करा रहे हैं। अब थोड़ा डिपॉजिट ऑफर पर नजर डाल लीजिएगा आप, पांच सात और दस, लगभग दस परसेंट तक आपके लिए एक्स्ट्रा पैसे हम दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, लगभग दस परसेंट तक हम आपके लिए एक्स्ट्रा पैसे दे रहे हैं। उसके बाद यदि आप देखोगे ना तो आप लोएस्ट एंट्री फी आपके लिए ये सभी लाभ कब मिल रहा है जब आप राज वन टू थ्री दोस्तों कोड डालते हो तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा। लिंक आपको इसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, एक बार ट्राई कर कर देख लीजिएगा, कुछ नहीं जा रहा है, अच्छा नहीं लगता तो मत खेलिएगा बस, लेकिन एक बार ट्राई जरूर कर कर आप देख लीजिएगा। तो चलिए बात करें दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर और लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले आप देखोगे एलिस हीली, एलिस हीली जो कि आपको ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी। देखोगे लास्ट मुकाबले में मात्र चार रन ये बना पाई थी। प्लेयर बहुत अच्छी है। जी हाँ दोस्तों, प्लेयर बहुत अच्छी है, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे हेड टू हेड सत्ताईस मुकाबले, हेड टू हेड भी काफी अच्छा आंकड़ा है इनका, तेईस का एवरेज है और वेन्यू पर एक मुकाबला, यही मुकाबला है और चार रन है। दोस्तों वेन्यू को आप यहाँ पर भूल जाइएगा क्योंकि एक एक ही मुकाबला है वो जो कि वेन्यू पर खेला गया है। फिर आप देखोगे बेथ मूनी, बेथ मूनी ने आपके लिए तैंतालीस रन जरूर बनाए, लेकिन आप देखोगे हेड टू हेड इनका हेड टू हेड मात्र अठारह का एवरेज है और वेन्यू पर एक ही मुकाबला जो मैं बताया था। अब बेथ मूनी वैसे बहुत इंपोर्टेंट है, लेकिन आप हेड टू हेड इनका परफॉर्मेंस देख रहे होगे ना तब इतना ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस निकल कर नहीं आया। उसके बाद आप देखोगे एलिस पेरी, एलिस पेरी का आप देखोगे हेड टू हेड उनतीस का एवरेज है, साथ में ही बीस विकेट भी है तेरह मुकाबलों में, दो सौ तिरसठ रन है, सैंपल साइज काफी बड़ा है। लास्ट मुकाबले में खास बात यह है कि इन्होंने गेंदबाजी नहीं की थी। जी हाँ दोस्तों, एलिस पेरी ने गेंदबाजी नहीं की थी। फिर आप देखोगे गार्डनर के बारे में, एलिस गार्डनर बारह रन प्लस एक विकेट, गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों से ही दोस्तों इन्होंने अच्छा किया था। हेड टू हेड भी आप देखोगे सोलह मुकाबलों में चौदह विकेट है और तीन सौ दो रन है और साथ में तेईस का एवरेज है। गार्डनर भी आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है, बिल्कुल डेफिनेटली आप गार्डनर को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे लिचफील्ड, लिचफील्ड ने नौ रन लास्ट, लास्ट मुकाबले में बनाए, तो आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है। जी हाँ दोस्तों, मात्र ग्रैंड लीग की चॉइस है, आप स्मॉल लीग में इन्हें ट्राई मत करिएगा। हेड टू हेड आप देखोगे अच्छा एवरेज है छब्बीस का, वेन्यू पर एक ही मुकाबला जो मैंने आपके लिए बताया। उसके बाद थालिया मैकग्राथ, थालिया मैकग्राथ भी आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है, क्योंकि यहां तक संभवतः बल्लेबाजी ना आए, आए तो बहुत कम ओवर खेलने के लिए मिले। अब कम ओवर खेलने के लिए मिलेंगे तो आप समझ सकते हो कि ज्यादा परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगा प्लेयर। जी हाँ दोस्तों, आ, इनका देखोगे हेड टू हेड इकसठ रन पांच मुकाबले में और दो विकेट हैं और पंद्रह का इनका एवरेज है। उसके बाद आप देखोगे जॉर्जिया गरहम, गरहम आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन हो जाती है क्योंकि ये गेंदबाजी करती हैं। आमतौर पर ये स्पेशलिस्ट गेंदबाज है, बल्लेबाज इतनी स्पेशलिस्ट नहीं है। आप देखोगे हेड टू हेड पांच मुकाबलों में इक्यासी रन है और सत्रह विकेट है, तो विकेट इनके काफी ज्यादा है इनके खिलाफ। उसके बाद वेन्यू पर भी एक मुकाबला है। अन्ना सदरलैंड, सदरलैंड भी आपके लिए ठीक ऑप्शन हो जाती है। लास्ट मुकाबले में विकेट हालांकि इन्हें नहीं मिला था। हेड टू हेड दो मुकाबले हैं, तीन विकेट हैं इनके। उसके बाद आप देखोगे सोफी मेलोनाक्सी, दो विकेट इन्होंने निकाले लास्ट मुकाबले में, और मेलोनाक्सी तो हमेशा से अच्छा ऑप्शन नहीं है। हेड टू हेड भी आप देखोगे दस मुकाबले में नौ विकेट है। उसके बाद यदि आप देखोगे मेगन शट इंपोर्टेंट ऑप्शन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाले, हेड टू हेड उन्नीस मुकाबलों में चौबीस विकेट है, काफी बड़ा सैंपल साइज है। और वैसे भी मेगन शट काफी इंपोर्टेंट प्लेयर है। और आप देखोगे यहाँ पर ड्राइस ब्राउन, ब्राउन को विकेट नहीं मिला था, हेड टू हेड चार मुकाबलों में तीन विकेट है। तो दोस्तों ये लेखा जोखा है। अब इसमें आपके लिए इंपोर्टेंट प्लेयर निकाल कर दूं, वन टू थ्री, तीनों के तीनों इंपोर्टेंट है। फिर चौथा एलिस गार्डन भी काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है। ये चार को तो अपनी टीम में रखना ही रखना है, और इनमें से एक दो तो आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी बहुत अच्छी चॉइस है। उसके बाद यदि आप देखोगे ना आ, तो उसके बाद आपके लिए मेगन शट बिल्कुल इंपोर्टेंट है। मेगन शट के बाद दोस्तों आप यहां पर ट्राई कर लीजिएगा मिलेनेक्सी को, आ, <clears throat> हाँ मेलोनेक्सी और मेगन शट, ये दो दो एक दो तीन चार पांच छह, छह प्लेयर लगभग ऐसे हैं इनकी तरफ से जिनको आप अपनी टीम में रख सकते हो बिल्कुल विदाउट हेजिटेशन। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से छह प्लेयर ऐसे हैं। अब रिस्क किस प्लेयर पर आप ले सकते हो वो आपके लिए मैं यहाँ पर बता देता हूं। एक तो सबसे पहले जॉर्जिया गरम पर, क्योंकि ये गेंदबाजी और बल्लेबाजी में थोड़ी बहुत आ, आ, कर लेती हैं, तो इन पर आप थोड़ा रिस्क लेकर चल सकते हो। तो चलिए बात करें न्यूजीलैंड के बारे में। न्यूजीलैंड के बारे में चर्चा करें तो सबसे पहले सूजी बेट्स बहुत इंपोर्टेंट है और आप इन्हें वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्लेयर में मार्क कर लीजिएगा। हेड टू हेड आप देखोगे बाईस का एवरेज है, अट्ठाईस मुकाबले हैं। वेन्यू पर है इनका बासठ का एवरेज, तीन मुकाबले खेले, एक सौ तेईस रन इन्होंने बनाए हैं, तो वेन्यू पर काफी ज्यादा इनका आतंक है। बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। फिर आप देखोगे जॉर्जिया प्लिमर।
चौंतीस रन बनाए। हालांकि मैं इन्हें ग्रैंड लीग की चॉइस जरूर कह रहा हूं, लेकिन यदि आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो ना तो बिल्कुल कर सकते हो। हेड टू हेड चार मुकाबले में तेईस का एवरेज है। उसके बाद आप देखोगे अमलिया केर, अमलिया केर ने तेरह रन प्लस एक wicket, very very important player है, नोट डाउन कर लीजिएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आपके लिए आ, ये बहुत अच्छी ऑप्शन हो जाएंगी। हेड टू हेड आप इनका देखोगे पंद्रह मुकाबलों में सोलह विकेट है और दो सौ ग्यारह रन है और साथ में ही अठारह के एवरेज है। वेन्यू पर दो मुकाबलों में दो विकेट है, तो बिल्कुल अमलिया केर आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट प्लेयर है, डेफिनेटली आप अपनी टीम में इन्हें ट्राई कर कर चल सकते हो। उसके बाद आप देखोगे सोफी डिवाइन, सोफी डिवाइन ने सत्तावन रन लास्ट मुकाबले में की और खास बात ये रही कि इन्होंने गेंदबाजी, जी हाँ दोस्तों गेंदबाजी नहीं की। हेड टू हेड आप देखोगे सत्रह मुकाबलों में बारह विकेट है, तीन सौ बारह रन है, इक्कीस के इनके एवरेज है और वेन्यू पर भी इनके काफी अच्छे स्टेट्स हैं। तीन मुकाबलों में एक सौ सत्तर रन है, एक विकेट है और उनतालीस का एवरेज है, तो बिल्कुल आपके लिए ये अनदर गुड ऑप्शन हो जाता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। फिर आप देखोगे बुके हॉलीडे कुछ खास नहीं किया लास्ट मुकाबले, मात्र सोलह रन इन्होंने बनाए, हेड टू हेड मात्र नौ का एवरेज है और कभी कभार गेंदबाजी भी ये करती हैं। उसके बाद मैडी ग्रीन, मैडी ग्रीन ने पांच रन बनाए, ग्रैंड लीग की चॉइस है। उसके बाद आप देखोगे आ, मेयर, मेयर इंपोर्टेंट है, जी हाँ दोस्तों इंपोर्टेंट है। लास्ट मुकाबले में चार विकेट निकाले, हेड टू हेड सात मुकाबलों में इतना खास स्टेट्स नहीं है, लेकिन दोस्तों फिर भी मैं इन्हें इंपोर्टेंट की कैटेगरी में ऐड कर रहा हूं। फिर आप देखोगे जेस्केर, जेस्केर ने विकेट नहीं निकाला, हेड टू हेड चार छह मुकाबलों में चार विकेट हैं। उसके बाद गेजे हैं, छब्बीस रन इन्होंने बनाए और यहां पर आकर स्कोर करना एक बड़ी बात होती है। हालांकि हार्ड हिटर के तौर पर इन्हें अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद लीथानू, ये तो काफी इंपोर्टेंट, जी हाँ दोस्तों लीथानू हमेशा विकेट निकालती हैं, भले ही दोस्तों ये आ, कितनी भी उम्र इनकी हो चुकी है, विकेट निकालती हैं। हेड टू हेड सत्रह मुकाबलों में अठारह विकेट हैं। और उसके बाद आप देखो कार्सन, कार्सन भी अच्छी ऑप्शन है आपके लिए, दो विकेट इन्होंने लास्ट मुकाबले में निकाले, हेड टू हेड तीन मुकाबलों में तीन विकेट है। अब देखोगे आप न्यूजीलैंड की तरफ से इंपोर्टेंट प्लेयर, तो न्यूजीलैंड की तरफ से इंपोर्टेंट प्लेयर मैं आपके लिए बता देता हूं यहां पर। आ, सबसे पहले आप नोट डाउन करिएगा Suzie Bates, Amelia Kerr, Sophie Devine, तीन तो बिल्कुल बहुत इंपोर्टेंट है। फिर चौथा दोस्तों आप देखोगे लिथानू, लिथानू के बाद मेयर, मेयर का रिसेंट फॉर्म अच्छा है। अब आप रिस्क किस पर ले सकते हो, रिस्क के बारे में मैं आपके लिए बता देता हूं। आप रिस्क कार्सन पर आप रिस्क ले सकते हो क्योंकि ऑलमोस्ट हर एक मुकाबले में विकेट निकाल कर ही देती ही देती हैं। कार्सन के बाद दोस्तों आप प्लीमर पर रिस्क ले सकते हो, इन दोनों प्लेयर पर आप रिस्क लेकर चल सकते हो और आप टेंशन मत लीजिएगा। जो फाइनल टीम आएगी विद कैप्टन वाइस कैप्टन, वो तो मैं आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर ही दूंगा, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों आ, सबसे पहले कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन के बारे में। सेफ ऑप्शन देख लेते हैं, सोफी डिवाइन है, एलिस गार्डन है और अमलिया केर है, ये मैंने सेफ ऑप्शन में रखे हैं। उसके बाद रिस्की ऑप्शन एलिस पेरी है, बरहम है और दोस्तों मेगन शट है। इनके अलावा भी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। आप वीडियो देखी होगी, आपके लिए सब कुछ समझ में आ गया होगा। और याद रखिएगा final captain vice captain with team आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी। फिलहाल की स्थिति में एक जो यूनिक कॉम्बिनेशन मैंने आपके लिए बनाया है जो हर जगह काम करेगा, बेथ मूनी है, एलिस हीली दोनों को ट्राई किया है, एलिस पेरी है, समंथा बेट्स है, फिर आप देखोगे यहाँ पर Amelia Kerr, Alice Gardner, Sophie Devine और जॉर्जिया वरहम। दोस्तों ये जो तीनों ऑलराउंडर है ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। इन तीनों में से आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन भी ढूंढ सकते हो। फिर आप देखोगे मेगन शट है, लिथानु है और दोस्तों मिलोनाक्सी को मैंने ट्राई किया है। और भी दोस्तों जो चेंजेस होंगे वो आपके लिए मैं टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।